Hello students, O2IASAcademy में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके प्रीलिम्स पेपर को टारगेट करने के लिए हमने आपके लिए एक नए इनिशिएटिव को शुरू किया है, जिसके अंदर हम डेली के जो Current Affairs हैं उनको mcqs के द्वारा प्रैक्टिस करते हैं। और ये जो आपके mcqs हैं, Current Affairs हैं, ये आपकी जो डेली की the Hindu और indian express के अंदर न्यूज़ आती है वहाँ से आपको ये mcqs practice करवाए जाते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी O2IASAcademy की जो ऐप है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको ये जो पीडीएफ है ये अवेलेबल रहेगी। स्टार्ट करते हैं आज के सबसे पहले क्वेश्चन से। तो जैसा कि आप जानते हैं कि रिसेंटली आपके जो नोबेल प्राइजेस हैं वो यहाँ पे दिए जा रहे हैं अलग-अलग फील्ड्स के अंदर। जैसे कि अगर मैं फिजिक्स के बारे में बात करूं तो फिजिक्स का जो नोबेल प्राइज़ है वो क्वांटम इंटेंगलमेंट के अंदर दिया जा रहा है। तो यहाँ पे बात आ जाती है कि what is quantum physics के बारे में। तो रिसेंटली जो फिजिक्स का नोबेल प्राइज़ है वो, अ, तीन पर्सन्स को यहाँ पर दिया गया है, जिनका नाम है क्लॉजर, ऑस्पेक्ट एंड जिलिंगर। तो इन तीनों के नाम आपको याद होने चाहिए और इवन ये भी पता होना चाहिए कि इनको क्वांटम इंटेंगलमेंट के अंदर नोबेल प्राइज़ दिया गया है। तो यहाँ पे आपको दो स्टेटमेंट्स इसके रिगार्डिंग प्रोवाइड करी गई हैं, आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। ज-, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जो मैकेनिक्स होता है उसके अंदर आप दो फील्ड्स को पढ़ते हैं। एक क्लासिकल मैकेनिक्स होता है जिसको हम न्यूटोनियन मैकेनिक्स के नाम से भी जानते हैं, दूसरा होता है आपका क्वांटम मैकेनिक्स। सबसे पहली बात, मैकेनिक्स का सिंपल सा मतलब ये होता है कि अगर फिजिक्स के अंदर हम किसी भी ऑब्जेक्ट की मूवमेंट को पढ़ रहे हैं तो उसको हम मैकेनिक्स के अंदर काउंट कर लेते हैं। अगर मैं क्लासिकल मैकेनिक्स के बारे में बात करूं तो इसके अंदर ज़्यादातर मैक्रोस्कोपिक जो सब्सटेंसेस हैं या फिर मैक्रोस्कोपिक जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये आपको देखने को मिलते हैं। तो मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स के बीच में जो इंटर रिलेशन होता है या फिर जो मूवमेंट होती है ये आप पढ़ते हैं क्लासिकल मैकेनिक्स में। तो आपको जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो मैक्रोस्कोपिक सब्जेक्ट्स के लिए ही दिया है, ऑब्जेक्ट्स के लिए दिया है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाएगी। सेकेंड स्टेटमेंट के बारे में अगर मैं बात करूं तो क्वांटम मैकेनिक्स का मैकेनिक्स आ गया तो इसका मतलब हम मूवमेंट देख रहे हैं यहाँ पे अलग-अलग चीज़ों की। क्वांटम मैकेनिक्स का मतलब होता है कि हम बहुत छोटे पार्टिकल्स की अगर मूवमेंट को स्टडी कर रहे हैं, जैसे कि आपका प्रोटॉन्स हो गया, एटम्स हो गया, अ, न्यूट्रॉन्स हो गया, है ना, then is आपके, अ, बोजोन हो गए, हिग्स बोजोन हो गए, तो इन सारे पार्टिकल्स की अगर मूवमेंट को हम स्टडी कर रहे हैं तो ये आपके क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर लाई करते हैं। तो that means आपकी यहाँ पे जो दोनों की दोनों स्टेटमेंट है वो करेक्ट हो जाएँगी। तो सेकंड क्वेश्चन के बारे में यहाँ पे बात करते हैं, that is which of the statement given below is not correct regarding the click, click chemistry. तो यहाँ पे सबसे पहली बात तो आपने not correct statement को आइडेंटिफाई करना है। दूसरी बात, अगर मैं क्लिक केमिस्ट्री के बारे में बात करूं तो इस केमिस्ट्री के अंदर हम बात करते हैं कि जब भी कोई दो मॉलिक्यूल्स या फिर दो रिएजेंट्स एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो ऐसे रिएक्ट करते हैं कि कोई भी जो साइड प्रोडक्ट्स हैं या फिर कोई भी जो टॉक्सिक साइड प्रोडक्ट्स हैं वो प्रोड्यूस नहीं होता है। तो जैसे कि अगर मैं बात करूं एग्जाम्पल के तौर पे कि क्लिक केमिस्ट्री जो टर्म है वो इस तरीके से कॉइन किया गया था, जैसे कि जब आप कार की सीट बेल्ट डालते हैं तो उस टाइम पे जब बेल्ट को उसके केस में डालते हैं तो जो आवाज़ उस टाइम पे आती है वहाँ से ही इस टर्म को कॉइन किया गया था। और सबसे पहली बार जो शार्पलेस हैं इन्होंने इस टर्म को कॉइन किया था 2001 के अंदर और शार्पलेस को 2002 में नोबेल प्राइज़ दिया गया था। और अभी जो क्लिक केमिस्ट्री के लिए नोबेल प्राइज़ है वो यहाँ पे तीन पर्सन्स को दिया गया है। सबसे पहले है बर्टोजी, सेकंड इज शार्पलेस जिनको पहले भी नोबेल प्राइज़ दिया गया है 2002 के अंदर, एंड थर्ड इज मेल्डल। तो अगर मैं यहाँ पे बर्टोजी के बारे में बात करूँ तो उन्होंने सबसे पहली बार बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के बारे में भी बात करी है। Bio orthogonal chemistry same click chemistry ही होता है, लेकिन वो हमारी बॉडी के अंदर जो मॉलिक्यूल्स ऐसे रिएक्ट कर रहे हैं उनको हम बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के अंदर कंसीडर कर लेते हैं। तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे आपको तीन स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी हैं, चार स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी हैं, आपने इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। सबसे पहली स्टेटमेंट के बारे में देखते हैं, it is minimalistic form of chemistry in which molecular building blocks can quickly and efficiently snap together. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि सीट बेल्ट में दो चीज़ें एक दूसरे के अंदर स्नैप कर जाती हैं, in the same way molecules भी क्लिक केमिस्ट्री के अंदर स्नैप कर जाते हैं। सेकंड स्टेटमेंट के बारे में अगर मैं बात करूं कि ये सिंपल और रिलायबल केमिस्ट्री है, अगेन यहाँ पे जो रिएक्शन होती है क्विकली होती हैं और जो साइड प्रोडक्ट्स हैं, बायो प्रोडक्ट्स हैं, वो अनवांटेड बायो प्रोडक्ट्स जो हैं वो नहीं बनते या फिर टॉक्सिक बायो प्रोडक्ट्स जो हैं वो नहीं बनते। तो दैट मीन्स यहाँ पे फोर्सफुली मॉलिक्यूल्स को इंटरैक्ट नहीं करवाया जाता, वो खुद ब खुद ही स्पॉन्टेनियसली एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं। थर्ड स्टेटमेंट के बारे में अगर मैं बात करूं, the concept of click chemistry was coined by Barry Sharpless around the year 2000। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी, जिनके लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था 2002 के अंदर। तो यहाँ पे कोई भी जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे इनकरेक्ट नहीं है, तो आपका आंसर बनेगा none of the above. Next question के बारे में बात करते हैं जो कि रिलेटेड है कार्बन डॉट से। अब अगर मैं कार्बन डॉट्स के बारे में बात करूं तो जैसा कि आपको पता होगा कि जो कार्बन है ये एक एलिमेंट है। तो ये अगर मैं इस एलिमेंट के बारे में बात करूं तो इस कार्बन के बहुत सारे आपको प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे। जो भी आपकी पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है वो सारी की सारी कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स के जो प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर बेस्ड है। तो कार्बन जो है क्योंकि उसकी अलग-अलग प्रॉपर्टीज होती हैं जिसकी वजह से वो खुद के साथ ही बाइंड करके बहुत सारे अलग-अलग टाइप के जो प्रोडक्ट्स हैं वो बना लेता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि कार्बन की सेल्फ कैटिनेशन की प्रॉपर्टी होती है। सेल्फ कैटिनेशन का मतलब होता है self linking property. That means एक कार्बन जो है वो दूसरे कार्बन के साथ बॉन्ड बना सकता है। इन द सेम वे जो कार्बन होता है वो टेट्रावेलेंट होता है। दैट मीन्स ये एक टाइम पे चार बॉन्ड्स बना सकता है क्योंकि इसके चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ये इसकी प्रॉपर्टी है, इसके ऊपर बेस्ड कार्बन जो है अपने बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाता है।
अब अगर मैं कार्बन डॉट्स के बारे में बात करूं तो यहाँ पे कार्बन के तो प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन वो इतने स्मॉल प्रोडक्ट्स हैं कि वो नैनो साइज हैं, और जब भी कोई प्रोडक्ट नैनो साइज की कैटेगरी में आ जाते हैं तो उसकी जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज कर जाती है। इन द सेम वे जो कार्बन डॉट्स हैं ये भी कार्बन के प्रोडक्ट्स हैं जो कि नैनो साइज पार्टिकल हैं, और इससे ये जहाँ पर भी यूज़ होंगे, चाहे वैक्सीन डिलीवरी में हो गया, चाहे ड्रग डिलीवरी में हो गया, तो जहाँ पर भी यूज़ होंगे तो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होंगे। तो उसके रिगार्डिंग ही आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी हैं, आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है they are one of the youngest member of carbon nanomaterial family. तो ऑफकोर्स कार्बन डॉट से मिलकर ही आपके अलग अलग जो कार्बन के प्रोडक्ट्स हैं वो बन जाते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट के बारे में बात करते हैं कि they were discovered in 2004 and has have an average diameter of less than 10 nanometers. तो इनका जो डायमीटर्स होता है कार्बन डॉट्स का वो लेस देन 10 नैनोमीटर्स का होता है। अदरवाइज भी आप देखेंगे तो नैनो टेक्नोलॉजी के अंदर जो नैनो पार्टिकल्स यूज किए जाते हैं वो वन नैनोमीटर से लेके हंड्रेड नैनोमीटर तक के पार्टिकल्स होते हैं। तो जो कार्बन डॉट्स हैं वो यहाँ पे टेन नैनोमीटर से कम साइज के आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें कि carbon dots possess remarkable optical properties which differ peculiarly based on the precursor used for synthesis. तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसकी आपको अलग अलग जो प्रॉपर्टीज़ है वो देखने को मिलेगी। इन द सेम वे आपको बहुत ज़्यादा अच्छी जो ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी देखने को मिलेगी। Optical property is related to light की, जो बेसिकली इन डॉट्स के अंदर जब लाइट आती है तो उस टाइम पे ये जो कार्बन डॉट्स हैं क्या प्रॉपर्टी शो करते हैं, तो उसको हम इस प्रॉपर्टी के अंदर कंसीडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपकी तीनों जो स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आपके the Hindu के अंदर गिग इकोनॉमी के रिलेटेड यहाँ पे एक बहुत बड़ा आर्टिकल आया था। तो गिग इकोनॉमी के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि ये क्या होता है। इसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी गई हैं, आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। अगर मैं गिग इकोनॉमी के बारे में यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस या फिर ऐसी इकोनॉमी जिसके अंदर जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो लोगों को कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती हैं या फिर उस बेसिस पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती हैं जो कि एक जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है, अगर जितने भी टेन्योर का वो प्रोजेक्ट है उस टाइम तक ही एम्प्लॉयमेंट को प्रोवाइड करती हैं। जैसे ही प्रोजेक्ट खत्म हो जाता है, जैसे ही कंप्लीट हो जाता है, तो अल्टीमेटली उनकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो यहाँ पे सिक्योर नहीं होती। तो बेसिकली गिग इकोनॉमी के अंदर हम यही सब चीज़ों की बात करते हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर मैं सेकंड स्टेटमेंट के बारे में बात करूँ तो 2019 के अंदर इंडिया स्टाफिंग फेडरेशन ने एक रिपोर्ट निकाली थी जिसके अंदर ये बताया गया था जो इंडिया है वो फिफ्थ नंबर पर लाई करता है on the based of flexi staffing. That means यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। तो दैट मीन्स फिफ्थ नंबर पे है तो फर्स्ट नंबर पे आपको यूएसए मिलेगा, सेकंड नंबर पे चाइना है, थर्ड नंबर पे ब्राज़ील है और फोर्थ नंबर पे जापान है और फिफ्थ नंबर पे हमारा इंडिया है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि आपकी दोनों स्टेटमेंट्स जो हैं वो करेक्ट हो जाएंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि रिलेटेड है आपकी कॉलर्ड जॉब से। तो यहाँ पर ब्लू कॉलर्ड जॉब हो गए या फिर ब्लू कॉलर्ड वर्कर्स हो गए, वाइट कॉलर्ड वर्कर्स हो गए, गोल्ड, गोल्ड कॉलर्ड वर्कर्स हो गए और इवन आपको ग्रीन कॉलर्ड, ग्रे कॉलर्ड जो है वर्कर्स देखने को मिलते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि जो ब्लू कॉलर्ड वर्कर्स होते हैं वो ऐसे लोग होते हैं जो कि आर्ली बेसिस पे एम्प्लॉयड होते हैं। दैट मीन्स वो लेबर करते हैं और अर्न्स ऑन आर्ली वेजेस। तो दैट मीन्स जो ब्लू कॉलर्ड है वो आपकी यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट होगी, तो फर्स्ट वाली गलत हो जाएगी। In the same way if I talk about white collar job, तो जितने भी आपकी कंपनीज के अंदर सैलरीड पीपल होते हैं वो सारे के सारे आपके वाइट कॉलर्ड वर्कर्स कहलाते हैं। तो that means the salaried professional typically referring to general office workers and management. तो यहाँ पर इंटरचेंज हो गई है। इन द सेम वे अगर मैं गोल्ड कॉलर वर्कर्स के बारे में बात करूं तो यहाँ पर ऐसे वर्कर्स होते हैं जो कि अपनी फील्ड में बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल होते हैं, हाईली स्किल्ड होते हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है। तो दैट मीन्स आपकी जो थर्ड स्टेटमेंट है वो करेक्ट हो जाएगी और फर्स्ट और जो सेकंड स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। इवन अगर आप बात करेंगे ग्रीन कॉलर्ड वर्कर्स के बारे में तो जितना भी इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी से जितनी भी ऐसे जॉब्स हैं जिसके अंदर ऐसे वर्कर्स होते हैं उनको हम ग्रीन कॉलर्ड वर्कर्स काउंट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि रिलेटेड है central drug standard control organisation से। तो रिसेंटली इस ऑर्गेनाइजेशन ने बहुत सारे ऐसे ड्रग्स और मेडिसिन की जो लिस्ट है उसको अप्रूव किया है। तो अगर मैं इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करूं तो हमारे ministry of health and family welfare के अंदर ये नेशनल रेगुलेटरी अथॉरिटी है। इसके अलावा ये जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है ये एक पर्टिकुलर एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है। That means this organisation has a statutory status. तो कौन सा आपका एक्ट है? ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट। अगर मैं थर्ड स्टेटमेंट के बारे में बात करूं तो यहाँ पे कुछ ऐसी कैटेगरीज होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होती हैं, जैसे कि वैक्सीन से रिलेटेड होगी, आपका सीरम से रिलेटेड होगी, देन इज आपके जो फ्लूइड्स हैं, ब्लड हो गया, इन सब चीज़ों से जो रिलेटेड चीज़ें हैं उन सब की अप्रूवल के लिए भी हमारी central drug standard control organisation है वही इन सब चीज़ों को अप्रूव करती है विद स्टेट रेगुलेटर्स। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो दैट मीन्स आपकी जो तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि रिलेटेड है क्वाड ग्रुप से। तो अगर मैं क्वाड ग्रुप के बारे में बात करूं, इसके अंदर ये एक ऐसा इनफॉर्मल ग्रुप है। तो दैट मीन्स अगर आप यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट देखेंगे तो ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये सिर्फ एक इनफॉर्मल ग्रुप है। कौन कौन सी कंट्रीज का है? India, Japan, Australia and USA का। तो यहाँ पे सबसे पहली जो इनफॉर्मल मीटिंग है या फिर इन पर्सन जो मीटिंग है क्वाड ग्रुप की, वो सबसे पहले यूएस ने होस्ट करी थी पिछले साल, दैट मींस सितंबर 2021 के अंदर। तो दैट मींस आपकी जो थर्ड स्टेटमेंट है वो भी गलत हो जाएगी क्योंकि इंडिया ने तो होस्ट नहीं की है।
अगर मैं सेकंड स्टेटमेंट के बारे में बात करूं तो सबसे पहले जो क्वाड ग्रुप का आइडिया है वो जापान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शिंजो आबे जी, उन्होंने 2007 के अंदर दिया था। और फिर 2012 के अंदर दोबारा से उन्होंने बात करी एशिया's डेमोक्रेटिक सिक्योरिटी डायमंड के बारे में। दैट मीन्स आपके क्वाड के बारे में दोबारा से इन्होंने जो आइडिया है वो 2012 में दोबारा से दिया था। तो दैट मीन्स आपकी जो सेकंड स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। तो इस हिसाब से आपका आंसर बनेगा टू ओनली। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, that is related to narcotic drugs and psychotropic substances act 1985। ये जो एक्ट है इसको बहुत बार अमेंड किया गया है, जैसे कि 1988 में, 2001 में, 2014 में। तो इस एक्ट के अंदर ये आपको दिया देखने को मिलेगा कि जितने भी आपके साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस है या फिर ऐसे ड्रग्स हैं जो हमारे नर्वस सिस्टम को हार्म करते हैं, और इवन आपको हर दिन न्यूज़पेपर में यही मिलता रहेगा कि आज जो है ड्रग ट्रैफिकिंग के अंदर इस पर्सन को पकड़ा गया है या फिर किसी और को पकड़ा गया है। तो इन सब ड्रग से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं, केसेस होते हैं, वो सारे के सारे इस एक्ट के अंदर ही कवर किए जाते हैं। That is narcotic drugs and psychotropic substances 1985 के एक्ट के अंदर। तो इस एक्ट के अंदर ये पर्सन को प्रोहिबिट करता है कि ना आप उस ड्रग का प्रोडक्शन करेंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे, कल्टीवेशन करेंगे। और इवन आपका जो 1985 वाला ही जो एक्ट है वो प्रोहिबिट करता है कि आप किसी भी ड्रग को ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते, स्टोर नहीं कर सकते। तो 1985 वाला एक्ट इस चीज़ से डील करता है। तो यहाँ पे आपकी जो 1971 है ये रॉन्ग हो जाएगा। तो दैट मीन्स आपकी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है that is only correct. Next question के बारे में बात करते हैं जो कि रिलेटेड है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट से। तो अगर मैं इस एक्ट के बारे में बात करूं, सबसे पहले ये जो एक्ट है 1967 में आया था और इस एक्ट को इसके बाद भी बहुत बार अमेंड किया गया है। जैसे कि आप देखेंगे कि 2019 के अंदर भी यूएपीए एक्ट को अमेंड किया गया था। और यहाँ पे जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के अंदर भी जो सब इंस्पेक्टर और उससे अबव वाले जो पोस्ट के यहाँ पे ऑफिसर्स आपको देखने को मिलेंगे, तो उनको भी यहाँ पर राइट दिए गए कि वो इन्वेस्टिगेशन जो है इस यूएपीए एक्ट के अंदर कर सकते हैं। इन्वेस्टिगेशन करने के लिए मैक्सिमम जो है वो 180 डेज, दैट मींस अरेस्ट करने के 180 डेज के बाद ही यहाँ पर फाइल जो है उसको चार्ज कर सकते हैं। इवन इनका जो टेन्योर है इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है। दैट मीन्स आप देख सकते हैं कि यूएपीए एक्ट के अंदर यहाँ पर ज़्यादा पावर्स दी गई हैं ऑफिसर्स को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। इवन अगर आप देखेंगे कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ चाहे वो हमारे इंडिया में हो रही हो, चाहे वो किसी फॉरेन लैंड में हो रही हो, लेकिन इंडिया से रिलेटेड हो, तो ये सारी की सारी जो एक्टिविटीज़ हैं इस एक्ट के अंदर कवर्ड हैं। तो दैट मीन्स आप देखेंगे कि यहाँ पे आपकी जो दोनों स्टेटमेंट है वो करेक्ट हो जाएंगी।
लास्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि रिलेटेड है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण से। तो ये जो आपकी योजना है, सबसे पहले इसको इंदिरा आवास योजना के नाम से जाना जाता था। फिर 2016 के अंदर इस योजना को चेंज करके प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण रख दिया गया। और इस योजना का जो मोटिव है, जो गोल है, वो यही था कि रूरल एरियाज के अंदर जो लोग हैं, जो बेनिफिशरीज हैं, उनको हाउसिंग देनी है, housing for all till 2022। तो 2022 तक सारे जो रूरल एरियाज के अंदर जो बेनिफिशरीज हैं उनको पक्का हाउस प्रोवाइड करना है। तो यहाँ पर आपको अलग-अलग जो कैटेगरीज हैं, बेनिफिशरीज हैं, वो प्रोवाइड करे गए हैं। आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। जैसे कि जो फर्स्ट है free bonded labours and non S C S T categories, तो ये भी इंक्लूडेड हैं। विडोज और next of kin defence personnel killed in the action, members of the paramilitary forces, disabled persons and minorities, S C S C category, तो इन सब बेनिफिशरीज को जो पक्का हाउस है वो दिया जाएगा। तो दैट मीन्स आपकी सारी की सारी जो स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट हो जाएंगी। तो आई होप आपको यहाँ तक हर एक एमसीक्यू के बारे में समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम नेक्स्ट current affairs के साथ मिलेंगे। Thank you so much and have a nice day.